स्वामी विवेका नंद जी का जन्म 12 जन्वरी 1863 को कलकता के एक मध्यम परिवार में हुआ था। रामकृष्णमीशन की अस्थापना की जो आज भी चल रहा है। उन्होंने एक ऐसी समाज की कल्पना की थी जिसमें धर्म या जाती के अधार पर मनुस्य मनुस्य में कोई भेदना रहे। उन्होंने विदान्त के सिधान्तों को इसी रूप में रखा था। वे विदान्त के विख्यात और प्रभावशाली अध्यात्मिक गुरू थें। उन्होंने अमेरिका इस्तिस शिकागो में सन 1893 में आयूजित विश्व धर्म महासवा में भारत की ओर से सनातम धर्म का परतिनिदित्व किया था। उन्हें प्रमुक रूप से उनके भाषन की शुरुवात मेरे अमेरिकी भायों इवं भहनों के साथ करने के लिए जाना जाता है। उनके संबोधन के इस प्रथम वाक्य ने सब का दिल जीत लिया था। वेकेवल संथी नहीं एक महान देशभक्त, वक्ता, विचारक, लेखक और मानो प्रेमीवी थे। अमेरिका से लोटकर उन्होंने देशवासियों को कहा था कि नया भारत निकल पड़े मोची की दुकान से, कारखानों से, हाट से, बजार से, जंगलो, पहारो, परवतों गांधी जी को अजादी की लड़ाई में जो जन समर्थन मिला, वह विवेका नंज जी का ही फल था। वे इसी प्रकार भारतिये सुतंत्रता संगराम के भी प्रमुख प्रेनाशरोत बने। उनका विश्वास था कि पवित्र भारत वर्स धर्म एवम दर्शन की पुन्य उठो जागो स्वयम जाग कर औरों को जगाओ काफी प्रचलित है।